अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के कहकशां के किताब से चैप्टर नंबर 3030, जिसका नाम है quarantine. चैप्टर का क्या नाम है? Quarantine. और हाल ही फिलहाल में आए कोरोना महामारी की वजह से जो सबसे ज़्यादा नाम प्रसिद्ध हुआ, फेमस हुआ, वो quarantine ही है। मुझे बताने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी कि quarantine किसे कहते हैं, क्योंकि आप लोग पहले से ही जानते हैं, रियल लाइफ में आप लोग फील भी किए हैं, देखे भी हैं कि लोग कैसे quarantine होते हैं। वैसे आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि quarantine किसे कहते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों का मानना ये है ना कि अगर जिस बीमारी की वजह से महामारी फैली हुई है वो बीमारी किसी व्यक्ति को हो जाता है, यानी कि रोग से पीड़ित व्यक्ति या फिर दूसरे देश से अपने देश में आए व्यक्ति को एक अलग जगह दे दिया जाता है रहने के लिए। जो रोग से पीड़ित है उसको अलग कमरा दे दिया, मतलब अलग रख कर उसको इलाज किया जाता है, ठीक है। तो अलग रहने को ही क्या कहते हैं? Quarantine कहते हैं। ऐसे बहुत सारे लोगों का मानना है, लेकिन एग्जैक्टली अलग रहने को quarantine नहीं कहते हैं, उस जगह को quarantine कहते हैं जिस जगह पर रोग से पीड़ित व्यक्ति को रखा जाता है और जहाँ पर इलाज किया जाता है, ठीक है। तो उस जगह को quarantine कहते हैं। बहुत सारे लोगों का मानना है कि अलग जगह दे दिया जाता है और वहाँ पर रहता है तो रहने को quarantine कहते हैं। नहीं नहीं, रहने को quarantine नहीं, उस जगह को quarantine कहते हैं जहाँ पर दूसरे देश से आए व्यक्ति को रखा जाता है अलग, या फिर रोग से पीड़ित व्यक्ति है उसको इलाज करने के लिए अलग जगह बना दिया जाता है, तो उसको कहते हैं क्या? Quarantine. बिल्कुल उसी तरह इस चैप्टर में जो कहानी बताई गई है ना, इस कहानी में भी महामारी आई हुई है और महामारी की वजह से लोग क्या हो रहे हैं? Quarantine हो रहे हैं। बस फ़र्क सिर्फ इतना है कि आप लोग अपने रियल लाइफ में जो महामारी फैलते हुए देखें, ये महामारी फैल रही थी कोविड नाइन्टीन बीमारी की वजह से, जो कि कोरोना वायरस से होती है। और इस कहानी में जो महामारी फैली हुई है, ये फैली हुई है प्लेग नाम की बीमारी की वजह से, जो कि चूहों से होती है। ये बीमारी प्लेग की बीमारी बोली या फिर ब्लैक की बीमारी बोलिए, बात एक ही है, ठीक। प्लेग को इंग्लिश में ब्लैक कहते हैं, ठीक। तो ये चैप्टर क्या है? Quarantine एक अफसाना यानी कि कहानी है। और जिन लोगों को प्लेग की बीमारी हो जा रही है, यानी कि प्लेग से पीड़ित व्यक्ति के लिए एक शहर से दूर अलग जगह है जहाँ पर बिल्डिंग तैयार कर दी गई है और उस जगह को quarantine कहा जा रहा है। तो जितने भी लोग जो हैं प्लेग से पीड़ित हैं उनको उठाकर और उसी quarantine नाम के जगह पर लेकर छोड़ दिया जा रहा है और वहीं पर quarantine में इन लोगों का क्या हो रहा है? इलाज हो रहा है और वहाँ पर खाने पीने को सब कुछ मिल रहा है, ठीक है। तो इसीलिए इस चैप्टर का नाम क्या है? Quarantine. अब चलिए मैं आप लोग को एकदम शुरू से कहानी बताती हूँ। इस चैप्टर का जो मरकज़ी किरदार है यानी कि मेन कैरेक्टर जिस पर कहानी लिखी गई है वो है विलियम भागो। और एक तरह से विलियम भागो का ही अहम योगदान रहता है महामारी से छुटकारा दिलाने का, ठीक। प्लेग नाम की जो बीमारी से छुटकारा मिलता है लोगों को, वो आप बोल सकते हैं अहम योगदान विलियम भागो का ही रहता है। चलिए मैं आप लोगों को एकदम शुरू से कहानी बताती हूँ। पूरे शहर में महामारी फैल गई रहती है प्लेग नाम की बीमारी की वजह से। जिस तरह आप लोग देखें अपने रियल लाइफ में कोविड नाइन्टीन की वजह से महामारी फैलते हुए, उसी तरह प्लेग नाम की बीमारी की वजह से पूरे शहर में जो है ना महामारी फैल गई रहती है। शहर का बच्चा बच्चा जो है ना प्लेग नाम की बीमारी का नाम सुनते ही थर थर कांप उठता था, ठीक है। इतना ये खौफनाक प्लेग नाम की बीमारी थी, लेकिन उससे भी ज़्यादा खौफनाक था वो quarantine नाम का जगह जहाँ पर प्लेग से पीड़ित व्यक्तियों को ले जाकर रखा जाता था और वहाँ पर इलाज होता था। अब लोग प्लेग की बीमारी से कम लेकिन क्वारंटीन नाम की जगह से बहुत ज़्यादा डरते थे, क्योंकि वहाँ पर उस क्वारंटीन में सिर्फ प्लेग से पीड़ित व्यक्ति थे और इसीलिए वहाँ पर कोई देखने के लिए भी नहीं जाता था, कोई साफ़ सफाई करने के लिए भी नहीं जाता था। क्यों? क्योंकि उसको भी प्लेग की बीमारी हो जाएगी, इसीलिए वहाँ पर कोई भी साफ़ सफाई करने के लिए नहीं जाता उस क्वारंटीन में, ठीक है। और वो जो क्वारंटीन नाम का जगह था वो पूरी तरीके से गंदा हो गया था, एकदम कचरा भर गया था। और उस क्वारंटीन में सिर्फ प्लेग से पीड़ित व्यक्ति थे और मतलब एक प्लेग से पीड़ित व्यक्ति अपने आंखों के सामने दूसरे प्लेग से पीड़ित व्यक्ति को दम तोड़ते हुए देखता ना तो वो खुद सदमे के मारे मर जाता था। इतना खौफनाक और ख़तरनाक वो क्वारंटीन नाम का जगह हो गया था, ठीक है। अब देखिए एक व्यक्ति था, मैं बताई ना, विलियम भागो नाम का। इसको मालूम था कि ये जो प्लेग नाम की बीमारी है ना, इससे सिर्फ एक ही वजह से छुटकारा पाया जा सकता है, वो है साफ़ सफाई। साफ़ सफाई रखो तो प्लेग की बीमारी नहीं होगी, ठीक। तो ये क्या किया विलियम भागो, रोज़ जाता था क्वारंटीन नाम की जगह पर और वहाँ पर साफ़ सफाई का काम करता था। झाड़ू लगाता, पोछा लगाता, नालियाँ साफ़ करता, सड़क पर झाड़ू लगाता, मतलब साफ़ सफाई का रोज़ जाकर ये काम करता था। सोचिए, जहाँ पर लोग जाने से थर थर का नाम, जिस जगह का नाम सुनकर लोग थर थर कांपते हैं, वहाँ पर ये विलियम भागो जो है ना जाकर साफ़ सफाई का काम करता था, ठीक। लोग इससे पूछते थे कि तुमको डर नहीं लगता उतने खतरनाक जगह पर जाकर तुम साफ़ सफाई करते हो? तो विलियम भागो कहता कि इंसान का सबसे बड़ा फ़र्ज़ होता है कि वो दूसरों की मदद करे। हम लोगों को एक ना एक दिन तो मर ही जाना है, क्या पता कब किसको ये बीमारी हो जाए, तो उससे अच्छा अपनी ज़िंदगी में कुछ अच्छा काम करके मरो, ठीक है। तो विलियम भागो रोज़ जाकर वो साफ़ सफाई करता था। और उसी क्वारंटीन में एक डॉक्टर थे, याद रखिएगा, डॉक्टर का नाम था रेवरेंड मोंतलावे। इतना लंबा तो नाम मैं नहीं बोलूँगी, इनको सिर्फ डॉक्टर बोल रही हूँ, ठीक। तो ये जो डॉक्टर थे ये देखिए वहाँ पर क्वारंटीन नाम की जगह पर ना कोई डॉक्टर भी जाना नहीं पसंद करता था, क्योंकि उस डॉक्टर की भी तो अपनी लाइफ होती है भाई, उसको भी प्लेग की बीमारी हो गया तो वो भी तो मर जाएगा ना। तो ये एक डॉक्टर थे रेवरेंड मोंतलावे, ये मतलब जो क्या करते हैं, प्लेग की बीमारी, प्लेग से जितने भी लोग पीड़ित थे इनका ये इलाज करते रहते हैं डॉक्टर साहब। तो डॉक्टर साहब जो है ना दिन भर जो है ना प्लेग से पीड़ित व्यक्तियों का इलाज करते और जब शाम को रात को अपने घर आते थे तो एकदम गर्म पानी से गरारे किया करते थे। गर्म पानी एकदम गला जला देने वाली ये गर्म पानी से गलाले किया करते, राम बालक साबुन से हाथ धोया करते थे और एकदम गर्म ब्रांडी नहीं तो कॉफ़ी पी लिया करते, पेट जला देने वाली कॉफ़ी नहीं तो ब्रांडी पी लिया करते थे, ताकि जितना भी जर्म्स है पेट में गया हो तो वो भी मर जाए। गला पर, गला के पास अगर कोई भी जर्म्स अटका हुआ है तो वो भी मतलब गर्मी के वजह से जो है ना मर जाए, ठीक है। तो ये इस तरह किया करते थे। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देता है कि डॉक्टर साहब जो है वो कौन से साबुन से हाथ धोया करते थे, तो राम बालक साबुन। तो दिन भर डॉक्टर साहब क्या करते, प्लेग से पीड़ित व्यक्तियों का इलाज करते और जब रात को अपने घर आते तो एकदम गर्म पानी से गलाले किया करते थे और राम बालक साबुन से हाथ धोते, गरम गरम कॉफ़ी या फिर ब्रांडी पी लेते थे जो कि पेट जलाने वाली होती थी, इतना ज़्यादा गर्म था। एक दिन जो है ना डॉक्टर साहब बहुत ज़्यादा ब्रांडी पी लिए, हद से ज़्यादा, ठीक है। जब हद से ज़्यादा ये ब्रांडी पी ली है तो इनका जो नब्ज़ है वो घोड़े की तरह दौड़ने लगा, एकदम इनके अंदर गर्मी आ गई, जो है ना वो गर्मी जो है ना इनके दिमाग पर चढ़ गया। और एक तरह से इनका जो है ना डॉक्टर साहब को एक पल के लिए ऐसा लगा कि इनको भी प्लेग नाम की बीमारी तो नहीं हो गई। अब ये डर गए थे पूरा, लेकिन जैसे जैसे वो ब्रांडी का नशा उतरा तब इनको एहसास हुआ कि अरे हमको प्लेग की बीमारी नहीं हुई है, ये तो मैं एक्स्ट्रा ब्रांडी पी लिया था। यही होता है एक्स्ट्रा काम करने से, ठीक। तो इस तरह से बातें होती और बेचारा विलियम भागो रोज़ जाकर वहाँ पर साफ़ सफाई का काम किया करता, ठीक। अब देखिए एक दिन हुआ ये कि विलियम भागो की जो पत्नी थी, वाइफ, उसको प्लेग नाम की बीमारी हो गया, ठीक। अब जो है ना विलियम भागो अपनी पत्नी को लेकर आया डॉक्टर साहब के पास कि मेरी पत्नी को प्लेग की बीमारी हो गई है, प्लीज़ मेरे मेरी पत्नी को इलाज कर दीजिए। डॉक्टर साहब जो है ना विलियम भागो की पत्नी को इलाज करने से मना कर दिए, बोले कि हम नहीं इलाज करेंगे, ठीक। विलियम भागो बहुत ज़्यादा जो है ना रिक्वेस्ट किया डॉक्टर साहब से कि एक बार मेरी पत्नी को बचा लीजिए प्लीज़, लेकिन डॉक्टर साहब इलाज नहीं किए। और अंत में क्या हुआ, विलियम भागो की जो पत्नी है वो मर गई। और मर जाने के बाद विलियम भागो का जो छोटा सा बच्चा था वो अपनी माँ के सीने से लिपट कर बहुत ज़्यादा रो रहा था। और ये देखकर डॉक्टर साहब को भी थोड़ा सा मतलब ये मतलब कोई भी देखेगा तो उसको मोह लगेगा ही, ठीक। तो डॉक्टर साहब को भी ऐसा लगा कि काश मैं इसकी पत्नी को देख लिया रहता और ठीक कर दिया रहता, कितना छोटा ये छोटा सा बच्चा है, कितना रो रहा है, ठीक। उसके बाद से विलियम भागो की तो पत्नी का इंतकाल हो गया, मर गई। फिर अगले दिन मतलब डॉक्टर साहब को ऐसा लगा कि विलियम भागो गुस्सा है, वो कल साफ़ सफाई करने के लिए नहीं आएगा, मैं इसकी पत्नी का इलाज नहीं किया और इसकी पत्नी मर गई, तो हो सकता है कि ये गुस्सा हो गया होगा और कल से इलाज मतलब साफ़ सफाई करने नहीं आएगा। लेकिन अगले ही दिन जो है ना विलियम भागो अपने काम पर आया और साफ़ सफाई करने के लिए आया था और एकदम चुपचाप साफ़ सफाई कर रहा था। ये देखकर डॉक्टर साहब को अपने आप पर बहुत ज़्यादा शर्म आया कि देखो ये जो विलियम भागो है इसकी पत्नी का इंतकाल हो गया, कल मर गई सिर्फ मेरे वजह से, लेकिन फिर भी ये अपने काम पर आया है और साफ़ सफाई का काम कर रहा है। जाकर डॉक्टर साहब विलियम भा-, विलियम भागो से पूछे कि मतलब तुम्हारी पत्नी की मौत हो गई लेकिन फिर भी तुम काम करने के लिए आए हो। तो विलियम भागो जो है ना फिर से वही बात बोला कि हर इंसान को एक ना एक दिन तो मर ही जाना है, एक ना एक दिन तो मौत फिक्स है, ठीक। क्या पता हमको अभी प्लेग की बीमारी हो जाए या फिर क्या पता डॉक्टर साहब आप ही को प्लेग की बीमारी हो जाए, तो क्यों ना अपनी ज़िंदगी में कुछ अच्छा काम करे, क्योंकि इंसान मर जाता है लेकिन अपनी ज़िंदगी में अच्छा काम किया रहता है ना तो उसको लोग याद करते हैं, वो मर के भी अमर रहता है। तो इसीलिए मैं अपनी ज़िंदगी में अपना फ़र्ज़ अदा कर रहा हूँ, मैं अपनी ज़िंदगी में मरने से पहले कुछ अच्छा काम कर ले रहा हूँ। हो सकता है कि अगर मेरे इस साफ़ सफाई साफ़ सफाई की वजह से, मेरे काम की वजह से प्लेग की बीमारी से छुटकारा मिल जाती है लोगों को, तो मेरा नाम होगा, लोग मुझे याद करेंगे और मैं मर कर भी अमर रहूँगा, ठीक है। इसी वजह से मैं साफ़ सफाई करने के लिए आया हूँ। मेरा सबसे बड़ा मतलब इंसान का सबसे बड़ा फ़र्ज़ होता है दूसरों की मदद करना, और वही मैं कर रहा हूँ। ये बात सुनकर जो है ना डॉक्टर साहब को अपने आप पर बहुत ज़्यादा शर्म आया ठीक है, वो अब ये सोचने लगे कि काश मैं विलियम भागो की पत्नी का क्या करता, इलाज कर दिया रहता तो इसकी पत्नी नहीं मरी रहती। अब क्या फ़ायदा इनको अपने आप पर पछताने से कि विलियम भागो की पत्नी मर ही गई। ठीक, अब रोज़ जो है ना विलियम भागो रोज़ जाकर दिल से साफ़ सफाई किया करता था, एकदम साफ़ रखता था quarantine नाम की जगह को, दवाई ववाई छिड़कता था, झाड़ू पोछा वगैरह करता था। और एक दिन ऐसा आया कि ये जो प्लेग नाम की बीमारी है उस पर काबू पा लिया गया, प्लेग नाम की बीमारी से लोगों को छुटकारा मिल गया। ठीक, और ये सिर्फ किसके वजह से हुआ था, तो विलियम भागो की वजह से हुआ था। यही रोज़ साफ़ सफाई किया करता था। तो खुशी के तौर पर जलसा भी मनाया गया। इतने खतरनाक बीमारी पर काबू जो पाया गया था सिर्फ और सिर्फ विलियम भागो की वजह से। लेकिन लोगों को ये नहीं मालूम था कि प्लेग नाम की बीमारी से छुटकारा विलियम भागो ने दिलाया है। जलसा हुआ, उस जलसा में डॉक्टर साहब को बुलाया गया था और सभी लोगों को ऐसा लग रहा था कि प्लेग नाम की बीमारी से छुटकारा डॉक्टर साहब दिलाए हैं। और डॉ-, डॉक्टर साहब का खूब नाम हुआ, लोग सम्मान किए, रिस्पेक्ट किए। उसके बाद से डॉक्टर साहब को, अ, लेफ्टिनेंट कर्नल का दर्जा मिला। ठीक है, जबकि मेन हीरो कौन है, विलियम भागो, ये रियल का हीरो है। इसी वजह से प्लेग नाम की बीमारी से लोगों को छुटकारा मिला। लेकिन यहाँ पर नाम किसका हुआ, डॉक्टर साहब का। ये और बड़े पोस्ट पर चले गए, लेफ्टिनेंट कर्नल के पोस्ट पर। ठीक, सोचिए। और विलियम भागो जो है ना, ये सब कुछ एक कोने में खड़ा होकर देख रहा था। जब जलसा ख़त्म हुआ तो डॉक्टर साहब जा रहे थे, तो विलियम भागो से मुलाकात हुई। तो विलियम भागो बोला डॉक्टर साहब से, बधाई हो डॉक्टर साहब, आप लेफ्टिनेंट कर्नल बन गए। तो डॉक्टर साहब बोले विलियम भागो से, देखो विलियम भागो, मैं जानता हूँ कि ये जो प्लेग नाम की बीमारी है इससे छुटकारा सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे साफ़ सफाई की वजह से ही हुआ है और कोई नहीं जाता, ये सिर्फ मैं जानता हूँ, लेकिन अब क्या करूँ, किस्मत की बात है। ठीक, तो विलियम भी उतना ज़्यादा डिस्कस नहीं किया और इसको अच्छा पोस्ट नहीं चाहिए था। ये चाहता था कि मैं हर रोज़ साफ़ सफाई का ही काम करूँ। जैसे कि कुछ लोग होते हैं ना, अच्छा काम कर देते हैं, कोई बड़ा काम कर देते हैं तो उनको लगता है कि मुझे अच्छे, मुझको अच्छी पोस्ट दी जानी चाहिए, लेकिन वैसा नहीं था विलियम भागो। ये ईर्ष्या नहीं किया, जलन नहीं किया, ठीक है, अ, डॉक्टर साहब की सफलता को देखकर। लेकिन अगर रियलिटी में देखा जाए तो विलियम भागो को लेफ्टिनेंट कर्नल का दर्जा दिया जाना चाहिए, इसको बड़े पोस्ट पर रखा, रखा जाना चाहिए। लेकिन अब क्या किया जाए, इसका जो रियल हीरो है वो विलियम भागो ही है। ठीक, और ये इसको मतलब ये रोज़ अब साफ़ सफाई का काम करता। और यहीं पर जो है आप लोगों की कहानी ख़त्म होती है। I think आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आई होगी। अब देखिए इस चैप्टर के जो लेखक है rajendra singh bedi, इनको मत भूलिएगा। quarantine नाम के इस चैप्टर के राइटर कौन है, मुसन्निफ rajendra singh bedi. राइटर, राइटर और चैप्टर का नाम कभी नहीं भूलना है, यहाँ पर एकदम कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए आप लोगों को। ठीक, तो अभी अब चलिए मैं आप लोगों को rajendra singh bedi यानी कि मुसन्निफ, मुसन्निफ के बारे में कुछ डिटेल्स बता देती हूँ, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि राइटर्स यानी कि मुसन्निफ से क्वेश्चन तो एग्जाम में पक्का है कि ऑब्जेक्टिव में पूछेगा ही पूछेगा, तो इसमें तो एक परसेंट भी शक नहीं है। ठीक, तो चलिए rajendra singh bedi के बारे में समझते हैं। इनकी पैदाइश की बात कर लें तो इनका जन्म हुआ था एक सितंबर उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी को लाहौर में। और इनके वालिद का नाम था, पिताजी का हीरा सिंह बेदी, जो कि सिख थे, और इनकी माँ वालिदा का नाम था शिवा देवी, जो कि एक ब्राह्मण थी, और इनको उर्दू और हिंदी का बहुत ज़्यादा नॉलेज था, ठीक। और उसके बाद से उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में लाहौर से मैट्रिक किए थे rajendra singh bedi, और उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में डीएवी कॉलेज से डीएवी कॉलेज लाहौर से ही ये इंटर पास किए थे। और फिर बीए में इन्होंने दाखिला लिया था, एडमिशन लिया था, लेकिन ये अपने पिताजी के कहने पर पोस्ट ऑफिस में जाकर क्लर्क के जॉब पर काम करने, मतलब क्लर्क के पोस्ट पर काम करने लगे, मतलब पोस्ट ऑफिस में जाकर जॉब करने लगे ये अपने पिताजी के कहने पर, ठीक। और उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में बेदी की शादी सोमावती से हुई थी, ठीक। और अदबी ज़िंदगी का आगाज़ सत्रह से अठारह बरस से हुआ। मतलब rajendra singh bedi जो है ना लिखने पढ़ने की, आप बोल सकते हैं नज़्म, कविता, अफसाना लिखने की शुरुआत जो है ना सत्रह अठारह वर्ष की उम्र से ही शुरू कर दिए थे। और अंग्रेज़ी में, इंग्लिश में नज़्म यानी कि कविता और उर्दू उर्दू पंजाबी में कहानी भी ये लिखना शुरू कर दिए थे। अपने तालिब इल्मी के ज़माने में यानी कि अपनी स्टूडेंट लाइफ में ये जो नज़्म यानी कि कविता, कहानी वगैरह लिखते थे उसमें मोहसिन लाहौरी नाम यूज़ करते थे, या यानी कि अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो नाम यूज़ करते थे वो क्या था, मोहसिन लाहौरी। तालिब इल्मी के ज़माने यानी अपने स्टूडेंट लाइफ में, अपने स्टूडेंट लाइफ से ही ये कविता, कहानी वगैरह लिखना शुरू कर दिए थे, ठीक। और उस वक्त अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में कौन सा नाम यूज़ करते थे, तो मोहसिन लाहौरी, याद रखिएगा, ये ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछ दिया था, ठीक है। और उन्नीस सौ तिरालीस में पोस्ट ऑफिस की मुलाजमत से तर्क कर गए। rajendra singh bedi जो है ना जब इंटर में थे तभी इनकी माँ का इंतकाल हो गया था, ठीक। और अपनी माँ के इंतकाल हो जाने के ठीक चार पाँच साल के बाद इनके पिताजी का भी इंतकाल हो गया। और ये जो काम कर रहे थे पोस्ट ऑफिस में, अपने पिताजी के कहने पर पोस्ट ऑफिस में क्लर्क के पोस्ट पर ये जो जॉब कर रहे थे वो जॉब जो है ना उन्नीस सौ तिरालीस में ये छोड़ दिए, ठीक, उस जॉब को छोड़ दिए। और उन्नीस सौ छियालीस में ये संग संगम पब्लिशर्स लिमिटेड का ये जो है ना एक डिपार्टमेंट ये खुद से क्रिएट किए थे। आगे बढ़िए, शिमला जाकर उन्नीस सौ अड़तालीस में ये जम्मू रेडियो स्टेशन के डायरेक्टर बन गए, ठीक, उन्नीस सौ अड़तालीस में गए थे शिमला। लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से rajendra singh bedi जो है ना फिर वापस आ गए उन्नीस सौ उनचास में बम्बई, और बम्बई आकर मुस्तकिल क़याम कर लिए, यानी कि हमेशा रहने के लिए ही बम्बई आ गए और इनका बम्बई जो है वो निवास स्थान बन गया, ठीक है। और उसके बाद से हुकूमत हिंद के तरफ से पद्मश्री का खिताब मिला था इनको, पद्मश्री, ठीक। उसके बाद से साहित्य अकेडमी अवार्ड, मोदी गालिब अवार्ड, ये सब इनको अवार्ड मिला था। अब देखिए इनके कुछ अफसानवी मजमू यानी कि कहानी की किताब का नाम दिया गया है दाना व दाम, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनका पहला कहानी का किताब का नाम है, ये याद रखिएगा, ये ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है। तो rajendra singh bedi के पहले अफसानवी मजमू यानी कि कहानी की किताब का नाम है दाना व दाम। उसके बाद से गरहन, कोखजली, अपने दुख मुझे दे दो, हाथ हमारे कलम हुए, मुक्तिबोध, ये सब क्या है अफसानी मजमू यानी कि कहानी का किताब है। उसके बाद से ड्रामों का मजमू यानी कि ड्रामा ड्रामा का किताब का नाम है बेजान चीज़ें और सात खेल, ठीक। और ये एक नावल भी लिखे थे, नावल लिखे थे जिसका नाम है एक चादर मैली सी, याद रखिएगा, ये आप लोगों को ग्रेजुएशन में पढ़ना है, एक चादर मैली सी ये नावल। लेकिन यहाँ पर याद रखिएगा ये जो एक चादर मैली सी है rajendra singh bedi bedi की लिखी हुई ये नावल है, ठीक है। और उसके बाद से उन्नीस सौ उनासी यानी कि 1979 में जो है ना फालिज का हमला हुआ राजेंद्र rajendra singh bedi पर, और उन्नीस सौ चौरासी को बम्बई में ही ये इंतकाल कर गए। उन्नीस सौ चौरासी में इनकी मौत हो गई, ठीक। तो ये हो गया rajendra singh bedi के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। और ये कहानी भी मैं आप लोगों को बता दी और राइटर के बारे में भी समझ गए। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कीजिए अभी तक नहीं किए हैं तो, और चारों तरफ शेयर कर दीजिए अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटे को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।